परिचाय आप एक सड़क पर टहल रहे हैं, सड़क पर वाहन गुजर रहे हैं, जो गुजरते वक्त धुआ छोड़ते हैं, आपको अचानक लगता है कि श्वास लेना कठिन है, ऐसा क्यूं? आईए इसका कारण जाने उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वायू मंडल का वलन करना जल और मृदा में वायू की उपस्तिती का प्रदर्शन करना वायू प्रदूशन की व्याख्या एवं इसके कारणों और प्रभावों का वलन करना प्रित्वी का वायू मंडल हमारी प्रित्वी चारों तरफ से गैसों की चादर से ढखी हुई है जिसे वायू मंडल कहा जाता है इस वायू मंडल में कुछ दूसरी गैसों के साथ नाइट्रोजन, आक्सीजन, हाइट्रोजन और कार्बन डायोकसाइड शामिल है प्रित्री पर जीवन को बनाए रखने के लिए वायू मंडल इसके ताप को संचालित करने में महतपून भूमी का निभाता है। वायू में उपस्थित आक्सीजन श्वास के रूप में लेते हैं, हम जल में नहीं जी सकते। जब गोता खोर जल के भीतर जाते हैं तो वो अपने साथ आक्सीजन के सिलेंडर लेकर जाते हैं। इस वहल को देखिए या कैसे श्वास लेती है? इसी प्रकार जलिये पादप कैसे कार्बन डायोकसाइट और आक्सीजन प्राप्त करते हैं? आपको यह जानकर आश्चरे होगा कि वो श्वास के रूप में वायू लेते हैं. आये, एक गदिविधी करते हैं. एक बीकर में थोड़ा जल लीजिए. इसे उबालने के लिए गर्म कीजिए. क्या आप बाहर उठते बुलबुले देख सकते हैं? ये जल से बाहर आ रहे हैं. सामाने तापमान पर वायू जल में घुली रहती है. इसलिए हम इने देख नहीं सकते. जब जल को गर्म किया जाता है, तो जल में घुली हुई वायू बुलबुलों के रूप में बाहर आती है. जीव और पादप जल में घुली हुई आकसीजन को शौसन के लिए प्रयोग करते हैं. मृदा में वायू. मृदा में रहने वाले जीव किस तरह आकसीजन प्राप्त करते हैं? इसे जानने के लिए एक कटोरे में थोड़ी मृदा लीजिए और उसमें जल डालिए. आपने क क्या देखा? आप देख सकते हैं कि मृदा से वायू के बुल्बुले बाहर आ रहे हैं. जब मृदा में जल मिलाया जाता है तो यह मृदा में उपस्थित वायू को जल से इस्थानांत्रित करता है. मृदा में उपस्थित वायू बुल्बुले के रूप में बाहर आती है. मृदा में बिलों और सुराखों में रहने वाले जीव मृदा में उपस्थित वायू को श्वास के रूप में ग्रहन करते हैं वर्षा रितू में इन दरारों और सुराखों में जल भर जाने के कारण इन जीवों को श्वास लेने के लिए पाहराना पड़ता है वायू मंडल में आक्सीजन का पुनर भरण कई करोड मनुष्य, जन्तू और दूसरे जीव वायू मंडल से लेकर बड़ी मात्रा में आक्सीजन का उपभोग कर रहे हैं तो फिर वायू मंडल का आक्सीजन भंडार खत्म क्यों नहीं होता? क्या आप जानते हैं कि कैसे? आक्सीजन वायू मंडल में छोडी जाती है, और पादप श्यसन के लिए आक्सीजन का प्रियोग भी करते हैं, लेकिन वो जितना प्रियोग करते हैं, उससे ज्यादा आक्सीजन का उसर्जन करते हैं. अताः पादप मौन रूप से हमें मृत्यू से बचाते हैं और इस पर कोई ध्यान दिये बगएर क्या होगा यदी पुनर भरन वांचित इस तर तक ना हो क्या होगा यदी वायू मंडल में कार्बन डायोकसाइट का भरन ज्यादा हो जाए और यह पादपों द्वारा कार्बन डायोकसाइट और ऑक्सीजन के बीच संतुलन बनाने की सीमा से अधिक हो जाए क्या होगा यदि दूसरी हानी कारग गैसे वायू मंडिल में उस सर्जित होने लगें उत्तर है इसका परिणाम होगा वायू प्रदूशन वायू प्रदूशन इसके कारण और प्रभाव कार, स्कूटर, वातानुकूलक, रेफ्रिजरेटर और दूसरी चीजें हानी कारग गैसे उस सर्जित करती है और वायू को प्रदूशित करती है कोईले के जलने के कारण भी अत्यधिक मात्रा में उस्सरजित होने वाली कारबन डायॉकसाइट से वायू प्रदूशित होती है जो पदार्थ वायू को प्रदूशित करते हैं उन्हें प्रदूशक कहते हैं वायू प्रदूशक मुख्यता कारखानों और गाडियों से निकलने वाला गैसिय उस्सरजन होता है वायू प्रदूशन वैश्विक समस्याएं भी पैदा कर रहा है जैसे कि क्लोरो फ्लोरो कारबन के उस्सरजन के कारण ओजून परत का क्षरन और कारबन डाय ऑकसाइट के कारण वैश्विक उप्रदूशन की रोग्थाम वायू प्रदूशन पर कुछ साधारन उपायों से रोग्थाम लगाई जा सकती है निजी वाहन के बजाए सार्वजनिक वाहन का प्रियोग करें दैनिक जीवन में लकडी का प्रियोग ना करें अपने आस-पास ज्यादा व्रिक्ष लगाएं। वाता अनुकूलक जैसे साधनों को दूसरों के संग साजा करें। सूखी पत्तियों और दूसरे सरंशील अप्षिष्ट पदार्थों को जलाने के बजाए उनसे खाद बनाएं। पर्फियूम और ड्यूड्रेंड का प्रयोग कम करें। प्रित्वी के चारों तरफ वायू के आवरण को वायूमंडल कहते हैं। यह प्रित्वी पर जीवन के लिए आवश्यक है। जलिये जीव और पादप जल में विखडित वायू का श्वसन के लिए प्रयोग करते हैं। मृदा में रहने वाले जीव मृदा में उपस्थित वायू का श्वसन के लिए प्रयोग करते हैं। हानी कारक गैसों और वस्तूओं के कारण वायू मंडल को होने वाले संदूशन को वायू प्रदूशन कहते हैं। वायू प्रदूशन को साधारण उपायों की सहयता से कम किया जा सकता है। करते हैं।